इस सब प्रिस्मस पर सेंटा नहीं बलकि शेर आने वाला है वो शेर जिसके आगे अच्छे अच्छों का बना बनाया माकेट थर थर कपकपी छोड़ने लगता है अगर आप सोच रहे हैं कि यहां हम सालार की बात कर रहे हैं तो जरा अपने दिमाग पर ब्रेक लगा लीजिए क्योंकि बॉक्स ओफिस का शेर तो सिर्फ एक ही था एक है और एक ही रहेगा जिहां बॉलिवुड का किंग शारुख खार शारुख के अगली रिलीज फिल्म डंकी जिसको लेकर कई दावेट होके जा रहे थे कि फिल्म पोस्पॉन होकी सोर्सिस के हवाले से स्टेट्मेंट दिये जाने लगे कि फिल्म अगले साल रिलीज की जाए की मगर बीते दिन की ये सफाचट हो गया कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है फिल्म का टलना तो दूर की बात है प्रभास संग क्लेश से दरना तो छोड़िये इस फिल्म के मेकर्स ने अब मूवी का सीधा ट्वेलर ही लाँच करने का एलान कर दिया है अब शारू के स्टारडम में कितना दम है इस बात की आगे कुछ और बोलने की जरूत ही नहीं है जी हाँ आपने एकदम सही सुना है शारू खान की तीसरी रिलीस फिल्म डंकी के टीजर को लेकर बिलकुल पक की अपडेट सामने आई है जिसके बारे में वेल नोन फिल्म क्रिटेक तरन आदश ने अपने सोशल मेडिया पर बताया है उन्होंने सबसे पहले तो इस बात को क्लियर किया है कि फिल्म पोस्पॉन नहीं हो रही है उसके बाद कुछ ऐसा लिखा जिसकी उमीद किसी को नहीं थी आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा ये तरन आदश का ट्वीट सबसे होट प्रेंडिंग ट्वीट बन चुका है जिसमें साफ सीथे शब्दों में एक लाइन लिखी हुई है और उसमें बताया गया है कि डंकी पोस्पॉन नहीं हो रही है ये इसी सार फ्रिस्मस पर आ रही है और आखे में लिखा है डंकी टीजर कमिंग सून हाला की तरह नादर्श्र अपने ट्वीट में टीजर की डेट कहीं भी मेंशन नहीं की है ना ही डेट से जुड़ा कोई क्लू दिया है फैंस भी फिलहाल सुर्फ इतनी ही निउस से खुश है कि डंकी का टीजर आ रहा है लेकिन हमारे हाँ डंकी के टीजर की एक डेट लग गई है जो लगभग दैमानी जा रही है दो नवंबर दो हजार तेज़ इस डेट को अब क्या है यह हमें आपको बताने की बिल्कुल जरुद नहीं पड़नी चाहिए क्योंकि शारुक के दिवाने एक बांग को अपना जनम दिन भूल सकते हैं लेकिन किंग खान का नहीं यूज्वली देखा जाता है कि मेकर स्टार्स के जनम दिन पर ऐसा कुछ खास मेटीरियल फिल्म से रुलीस करते हैं और वो शुब घड़ी आ ही रही है तो इससे अच्छी देख टीजर को रिलीस करने के लिए कोई और हो ही नहीं सकती हलाकि ये तो ऑक्टुबर के एंड तक पता चलेगा कि राजकुमार हिराने के दिबाग में टीजर की रिलीस को लेकर कौन सी खुफिया प्लाइनिंग चल रही है लेकिन आप हमें कॉमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलिएगा कि दंकी के टीजर की रिलीस की खुशकप्री सुनकर आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइजन हो गए है बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिफ, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल आइकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं